चुका हूँ। मैं prime cash mobile earning app का एक लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल दूँगा। आप जैसे ही अपने मोबाइल पर जाकर वहाँ पर क्लिक करेंगे तो आप यहाँ पहुँच जाएँगे जो आपको अब मेरे स्क्रीन पर दिख रहा है, ठीक है। अब हम इस पर्टिकुलर PRIME CASH APP को इंस्टॉल कर लेंगे। अब फ्रेंड्स हम इसको ओपन कर लेंगे। अब देखिए हम इसको अलाउ करते चले जाएँगे, ठीक है, इसको भी अलाउ कर देंगे। तो फ्रेंड्स इस पर्टिकुलर PRIME CASH APP पर आप रेफर करके भी अर्न कर सकते हैं, वो मैं अभी आपको दिखाऊँगा किस तरह से। इसके अलावा वॉच एंड अर्न, यानी यहाँ पर आप वीडियोस देखकर पैसा कमा सकते हैं, वो भी मैं अभी आपको दिखाऊँगा कैसे करेंगे। फिर मैं आपको ये भी दिखाऊँगा कि आप जो भी कमाई करेंगे PRIME CASH APP से, वो आप पेटीएम से या अपने इंडियन सेविंग बैंक अकाउंट में कैसे लेकर जाएँगे। अब हम जहाँ पर ये राइट का साइन है यहाँ क्लिक करेंगे, यहाँ हम अपना एक मोबाइल नंबर डाल देंगे। के नीचे फ्रेंड्स हम अपनी ईमेल आईडी डाल देंगे। अब देखिए फ्रेंड्स ये ऐप आपसे एक क्वेश्चन पूछ रही है, do you want to show your mobile number to your upline downline. इसका मतलब ये होता है कि आप क्योंकि इस पर्टिकुलर ऐप से बहुत सारे तरीकों से पैसा कमाते हैं, उसमें से एक तरीका रेफर करके भी है, यानी अपने आप यारों दोस्तों या परिचितों को इनवाइट करेंगे कि वो भी आएँ और इस ऐप को अपने मोबाइल फ़ोन में डाउनलोड करें और कमाई करें, ठीक है। तो उस पर्टिकुलर केस में आपका मोबाइल नंबर आपके परिचितों को दिखना चाहिए या नहीं दिखना चाहिए, वो यहाँ पर आप टिक करके सेलेक्ट कर सकते हैं, ठीक है। तो अभी मैंने इसको खाली छोड़ दिया है, आप चाहें तो इसको क्लिक कर सकते हैं, ओके। उसके बाद नीचे लिखा हुआ I accept, यहाँ पर मैं क्लिक कर रहा हूँ, ठीक है। उसके बाद मैं इसको सबमिट कर दूँगा। अब देखिए ये हमें एक ओटीपी भेजेगा, वो ओटीपी हमारे फोन नंबर पर आएगा, ठीक है। अब ये पूछ रहा है do you want to proceed और एडिट नंबर, यानी जो हमने मोबाइल नंबर डाला है क्या हम उसी पर ओटीपी मंगाना चाहते हैं या कोई और नंबर देना चाहते हैं, ठीक है। तो हम उसी पर ओटीपी मंगाकर वेरीफाई करवाना चाहते हैं, ठीक है। तो मैंने प्रोसीड पर क्लिक कर देना है। अगर आपने उस नंबर पर ओटीपी नहीं मंगाकर किसी और नंबर पर मंगाना है तो आप एडिट कीजिएगा, राइट। लेकिन मैं सजेस्ट करूँगा कि आप वही मोबाइल नंबर डालकर रजिस्टर करें जिस पर आपको ओटीपी चाहिए। दो अलग-अलग मोबाइल नंबर डालने से आप कंफ्यूज रहेंगे, ओके। अब मैंने प्रोसीड पर क्लिक कर दिया। अब मेरे पास एक ओटीपी आया है, मैं वो यहाँ पर डाल दूँगा। अब मैं यहाँ पर एंटर पर क्लिक कर दूँगा। अब देखिए फ्रेंड्स यहाँ पर ये हमसे PRIME CASH mobile app कह रही है कि यहाँ हम अपना एक रेफर कोड डालेंगे। मैंने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में एक रेफर कोड डाल दिया है फ्रेंड्स, ठीक है। आप वो यहाँ पर डाल देंगे। अब मैं रेफर कोड यहाँ डाल देता हूँ। अब देखिए फ्रेंड्स यहाँ पर ये दिखा रहा है रेफर कोड नंबर है बिलोंग्स टू संजीव जिंदल, ठीक है।
अब मैं यहाँ पर सबमिट बटन दबा दूंगा। अब देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर मुझे अपना नाम वगैरह कुछ डिटेल्स देनी है, ठीक है। तो मैंने यहाँ पर नाम डाल दिया, नीचे मैं अपना लास्ट नेम डाल देता हूँ कुमार, ठीक है। यहाँ पर देखिए एक डेट ऑफ बर्थ सेलेक्ट कर लेंगे, आप अपनी कोई भी डेट ऑफ बर्थ डाल सकते हैं। यहाँ हम अपना एक पासवर्ड डाल देंगे, आप कोई भी यहाँ पर पासवर्ड डाल सकते हैं फ्रेंड्स। यहाँ पर हम अपना पासवर्ड दोबारा टाइप कर देंगे, उसके बाद हम रजिस्टर पर क्लिक कर देंगे। अब देखिए फ्रेंड्स, मेरे स्क्रीन के ऊपर प्राइम कैश मोबाइल ऐप का होम पेज खुल चुका है। इसमें आप देख सकते हैं कितने ऑप्शंस हैं। सबसे ऊपर आपको कमाई करने के ऑप्शंस दिखते हैं। सबसे पहले है सर्वे, फिर एक्टिव जोन, फिर स्पिन एंड विन, वीडियो देखकर, offer wall, refer and spin, ठीक है। तो ये छह ऑप्शंस हैं जिनसे आप प्राइम कैश से पैसा कमाकर ले जा सकते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले फ्रेंड्स मैं आपको सर्वे वाले सेक्शन में लेकर चलता हूं। प्राइम कैश के ऊपर सबसे ज्यादा कमाई सर्विस करके मिलती है, ठीक है। अब मैं सर्विस पे क्लिक कर दूंगा तो अब आप देख सकते हैं फ्रेंड्स, प्राइम कैश ऐप के ऊपर पांच चैनल्स हैं, channel number one, two, three, four, five. इन पांचों चैनल्स के ऊपर सर्वेस आते हैं, अलग-अलग सर्वेज आते हैं, अलग-अलग कैटेगरीज के सेक्शंस के सर्वेज आते हैं और आप उन सभी सर्वेस को पूरा करके कमाई करते हैं, ठीक है। मैं इनमें से आपको एक खोलकर दिखा देता हूं, ठीक है। अब मैंने चैनल नंबर टू पे क्लिक कर दिया। अब आप देख सकते हैं फ्रेंड्स, यहाँ लिखा हुआ है कि यहाँ पर कुछ फन सर्वेज हमें मिलेंगे, get started plus five prime coins. अब मैं यहाँ क्लिक करूंगा, I agree पे क्लिक कर दूंगा, यहाँ मैं अपनी एज लिख दूंगा, ठीक है। आपकी जो भी एज है आप यहाँ लिख सकते हैं, ठीक है। अब मैंने यहाँ पर अपनी एज लिख दी है, ठीक है। उसके बाद नीचे कंटिन्यू पे क्लिक कर दिया। देखिए फ्रेंड्स, ये जितनी भी जानकारी हमसे ले रहा है ये सारी जानकारी हमें पूरी देनी होती है, क्योंकि इस पर्टिकुलर ऐप के ऊपर जितने भी सर्वेज हमें मिलते हैं वो हमारे बारे में ही होते हैं, यानी हमारे बारे में ही जानकारी ली जाती है। मैं आपको अभी दिखाऊंगा। तो इसलिए अब देखिए ट्रिक ये है फ्रेंड्स कि आपको अगर इस पर्टिकुलर ऐप से या किसी भी सर्वे करने वाली ऐप से ज्यादा से ज्यादा कमाई करनी है तो उसके लिए आपको ज्यादा से ज्यादा सर्वेज मिलने भी तो चाहिए, समझ रहे हैं आप। यानी अगर आपको काम ही नहीं मिलेगा सर्वे का तो आप कमाई कैसे करेंगे। अब ज्यादा से ज्यादा सर्विस पाने की ट्रिक क्या है, उपाय क्या है, वो मैं अब आपको बताता हूं। देखिए फ्रेंड्स, दुनिया की बड़ी-बड़ी कंपनियां प्राइम कैश जैसी सर्वे कराने वाली ऐप्स के ऊपर आकर ये जानकारी लेना चाहती हैं कि भारत के अंदर रहने वाले लोग जो एक पर्टिकुलर इनकम ब्रैकेट में है, यानी उनकी एक पर्टिकुलर इनकम है, यानी दो लाख साल की है या दस लाख साल की है या बीस लाख साल की है, वो किस तरह से सोचते हैं, उनका रहने का ढंग कैसा है, उनके घर में माहौल कैसा होता है, वो कैसी चीजें पसंद करते हैं, कैसी चीजें खरीदते हैं, उनका लाइफस्टाइल कैसा है, ये सर्वेज इसी बारे में होते हैं। इन सर्वे करने वाली कंपनियों या इन ऐप बनाने वाली कंपनियों के पास इस बात का कोई तरीका नहीं होता है चेक करने का कि आप जो भी क्लेम कर रहे हैं कि आपका जो एक लिविंग स्टैंडर्ड है वो वैसा है या नहीं। अगर आपका लिविंग स्टैंडर्ड लो दिखाएंगे आप तो आपको सर्वेस कम मिलेंगे फ्रेंड्स। सुनने में बुरा लगेगा, बुरा मत मानिएगा। अगर आप अपना लिविंग स्टैंडर्ड या इनकम बहुत हाई दिखाएंगे, अपना स्टेटस बहुत हाई यहां पर दिखाएंगे, तो आपको ज्यादा सर्वेस मिलते हैं फ्रेंड्स। क्यों? क्योंकि फिर इन कंपनीज और एप्स बनाने वाली कंपनियों को आपके विचारों को जानने की आवश्यकता होती है। पैसे वाले लोगों की डिमांड है फ्रेंड्स, सीधी सी बात यह है। तो आपको अपने बारे में बढ़ा चढ़ा कर यहां पर बोलना है। ये जो पर्टिकुलर सर्वे हो रहा है ये आपका पर्सनल सर्वे हो रहा है। आप अपनी एज थोड़ी ज्यादा बताइए, आप अपनी इनकम जो ये अभी पूछेगा मैं आपको अभी बता रहा हूं वो आप ज्यादा से ज्यादा बताइए। आप अपने घर में किस तरह का इक्विपमेंट या चीजें इस्तेमाल करते हैं वो महंगी से महंगी बताइए, ठीक है। उससे इस ऐप या इस ऐप के ऊपर सर्वे कराने वाली कंपनियों को लगेगा आप एक हाई वैल्यू पर्सन हैं, तो वो आपसे ज्यादा सर्वे करवाएंगे और आप ज्यादा कमाई करेंगे। ये ट्रिक है फ्रेंड्स, आप समझ गए। अब देखिए पूछ रहा है what is your gender, male या फीमेल, तो आप जो भी है वो सिलेक्ट कर लीजिए। मैंने मेल सेलेक्ट कर लिया और कंटिन्यू पे क्लिक कर दिया। अब देखिए ये पूछ रहा है what is the highest level of education you have completed. हो सकता है अब आप आठवीं या दसवीं पास हो, हो सकता है आप डॉक्टर हो, हो सकता है कि आपने यूनिवर्सिटी से डिग्री पाई हो। मैं ये सजेस्ट करूंगा कि आप ज्यादा से ज्यादा सेलेक्ट कर लें, ठीक है। तो मैंने सेलेक्ट कर लिया मास्टर्स। आप जरूरी नहीं है कि सबके सब मास्टर्स ही सेलेक्ट करें, आप जो भी चाहे सेलेक्ट कर लें, लेकिन हाई से हाई सेलेक्ट करें, ठीक है। और उसके बाद कंटिन्यू पे क्लिक कर दिया। What is your relationship status. अब देखिए अगर मैं ये बताता हूं कि मैं सिंगल हूं, मेरी शादी ही नहीं हुई है, तो हो सकता है कि मेरे बारे में जानकारी लेने की इच्छा कंपनियों की कम हो। अगर मैं मैरिड हूं तो मेरे बच्चे भी हैं, मेरी फैमिली है, मेरी डिमांड्स ज्यादा है, मेरी फैमिली की डिमांड्स ज्यादा है, तो वो मुझसे ज्यादा सर्वे करवाएंगे, मेरे विचारों के बारे में ज्यादा जानकारी चाहेंगे। आप समझ रहे हैं फ्रेंड्स, ठीक है। तो मैंने यहाँ पे लिख दिया मैरिड। बाकी आप समझदार हैं फ्रेंड्स, मैं सब कुछ वीडियो पे नहीं बता सकता हूं, मैंने थोड़ा सा हिंट आपको दे दिया है। आपने जो भी ठीक समझना है यहां पर डाल देना है, आप समझदार हैं, स्मार्ट हैं, ठीक है। अब मैंने कंटिन्यू पे क्लिक कर दिया। अब देखिए यहां पर आ गया what is your current employment status, ठीक है। आप फुल टाइम एम्प्लॉयड हैं, पार्ट टाइम एम्प्लॉयड हैं, सेल्फ एम्प्लॉयड हैं, फुल टाइम होम मेकर हैं, रिटायर्ड हैं, स्टूडेंट हैं, ठीक है। तो यहां पर आपने वो सिलेक्ट करना है जो किसी को भी सबसे ज्यादा हाई फाई लगेगा। मैं आपको यहां पर एग्जैक्ट ये नहीं बताऊंगा क्या सिलेक्ट कर रहे हैं, आप स्मार्ट हैं, ठीक है। मैं यहां पर सिलेक्ट कर रहा हूं सेल्फ एम्प्लॉयड फुल टाइम, ठीक है। मुझे लगता है ये सबसे ज्यादा हाई फाई लगता है, आपको जो लगता है वो आप सिलेक्ट कर लेना, ठीक है। आप कोशिश ये करिएगा कि ये मत दिखाइएगा कि आप एम्प्लॉयड नहीं है, आपको सर्विस कम आएंगे फ्रेंड्स, ठीक है। आप हमने यहाँ पर कंटिन्यू कर दिया। अब देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर ये हमसे ये पूछ रहा है कि हमारी एनुअल इनकम क्या है पूरी फैमिली की, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर तीन लाख से कम भी हो सकता है, तीन से चार लाख भी हो सकता है। उसके बाद ये आगे बढ़ता चला जाता है, ये यहाँ पर जाके चालीस लाख हो गया है, यानी कि सालाना इनकम चालीस लाख तक यहाँ पर है, ठीक है।
अब ये मैं आपके विवेक पर छोड़ देता हूँ कि आप क्या सेलेक्ट करेंगे, या आपका एक पर्सनल फैसला है, मैं आपको कौन होता हूँ ये बताने वाला। लेकिन जो थोड़ी देर पहले मैंने आपको बताया था, आप इनकम ब्रैकेट जितनी ज़्यादा अच्छी रखेंगे उतने ज़्यादा अच्छे और महँगे सर्वेज आपके पास आएँगे, क्योंकि पैसे वाले लोगों से ही लोग पूछना चाहते हैं कि आप क्या पसंद करते हैं, आप क्या चीज़ खरीदना चाहते हैं। ये सर्वेज इसी बारे में होते हैं फ्रेंड्स, मैं अभी आपको दिखाऊंगा, ठीक है। तो आप अपने मन मुताबिक यहाँ पर कोई भी इनकम ब्रैकेट चूज कर लीजिएगा। मैंने यहाँ पर एक इनकम ब्रैकेट चूज कर ली। अब मैंने कंटिन्यू पे क्लिक कर दिया। व्हाट स्टेट और union territory do you live in, देखिए यहाँ पर ये बहुत सारे शहर और स्टेट्स के नाम दिए हुए हैं। ये आपसे पूछना चाहते हैं कि आप इनमें से कहाँ रहते हैं। मैंने दिल्ली सेलेक्ट कर ली, मैं दिल्ली में रहता हूँ। आप जहाँ रहते हैं वो सेलेक्ट कर लीजिएगा, ठीक है। अब मैंने कंटिन्यू पे क्लिक कर दिया। अब फ्रेंड्स आप देख सकते हैं यहाँ पर सर्वेज आ चुके हैं और यहाँ पर लिखा हुआ है कि कितना समय लगता है इनमें, 15 मिनट मैक्सिमम, ठीक है। इसके लिए हमें करीब करीब 400 प्राइम कॉइन्स मिल जाएंगे जो बाद में रुपीस में कन्वर्ट करके हम पेटीएम या इंडियन सेविंग बैंक अकाउंट में ट्रांसफर करके ले जा सकते हैं। वो मैं आपको दिखाऊंगा कैसे होता है, ठीक है। और ये एक और सर्वे है, ये 12 मिनट या उससे कम का है और इसके अंदर भी 138 प्राइम कॉइन्स हम कमा के ले जा पाएंगे, ठीक है। इसी तरह से आप नीचे देख सकते हैं फ्रेंड्स। अब देखिए इस पर्टिकुलर सर्वे में 630 प्राइम कॉइन्स मिल रहे हैं, ठीक है। यहां पर एक और दिख रहा है जहां पे 945 प्राइम कॉइन्स मिल रहे हैं। ये 15-20 मिनट में सर्वे पूरा हो जाता है। कहने का मतलब यह है फ्रेंड्स कि आप अपने आप को जितना ज़्यादा हाई प्रोफाइल दिखाएंगे, इनकम जितनी ज़्यादा दिखाएंगे, उतने ज़्यादा महंगे आपको सर्विस मिलेंगे और आप कमाई करके ले जा सकेंगे, ठीक है। तो ये मेरा आइडिया आपको बताने का था कि किस तरह से आप इस सर्वे करने वाली ऐप से या किसी भी और सर्वे कराने वाली ऐप से ज़्यादा से ज़्यादा कैसे सर्विस पाएँ और कैसे महंगे सर्विस पाएं ताकि आप ज़्यादा से ज़्यादा कमाई कर सकें। अब फ्रेंड्स मैं आपको बताता हूं कि अगला कौन सा तरीका है प्राइम कैश से पैसा कमाने का, ठीक है। अब आप देख सकते हैं फ्रेंड्स कि क्योंकि मैंने इस पर्टिकुलर ऐप के ऊपर आके अभी थोड़ा सा प्रोफाइल बनाया है तो इन्होंने मुझे पांच पॉइंट्स ऑलरेडी दे दिए हैं। आप देख सकते हैं लिखा हुआ है पॉइंट्स के आगे पांच लिखा हुआ है, ओके। अब आप देख सकते हैं फ्रेंड्स ऊपर टॉप पे मेरी स्क्रीन में लेफ्ट में जहां वीडियो लिखा हुआ है, अब मैं दिखाता हूं कि किस तरह से आप वीडियो देखकर भी यहां से कमाई कर सकते हैं। मैं अब वीडियो पे क्लिक करूंगा। अब आप देख सकते हैं फ्रेंड्स यहाँ पर दो चैनल हैं। चैनल नंबर वन, इस पर भी वीडियोस आते हैं जिनको देखकर आप पैसे कमाते हैं। फिर दूसरा है चैनल नंबर टू, इसको देखकर भी आप पैसा कमाते हैं। मैं आपको इसमें से एक खोल के दिखा, ये दोबारा मैं वापस आ गया, मैंने एक वीडियो देख लिया, राइट फ्रेंड्स। अब आप देख सकते हैं फ्रेंड्स ऊपर आपको दिख रहा है पॉइंट्स, जहां पहले जीरो थे, वीडियो देखकर अभी तक हमने कुछ नहीं कमाया था, हमने यहां पर दो पॉइंट्स कमा लिए हैं। कहने का मतलब यह है कि मैंने जो वो वीडियो ओपन किया, अब मैंने देखा या नहीं देखा इस पर्टिकुलर ऐप के पास ये चेक करने का कोई तरीका नहीं है।
मैंने वो सिर्फ ओपन कर लिया और फिर उसके बाद वो जैसे ही वो पूरा हो गया मेरे को पॉइंट्स मिल गए। आप समझदार हैं मैं क्या कहना चाह रहा हूं, ठीक है। जरूरी नहीं है कि आपने वीडियो देखना, आपकी इच्छा, आपको अच्छा लगता है वीडियो भी देख लीजिए, अदरवाइज यहां पर आपने सिर्फ उसको ओपन करना है और पैसे कमा लेने हैं। अब मैं आपको दूसरा चैनल खोल के दिखा देता हूं। अब मैंने इसको बंद कर दिया। अब आप देख सकते हैं ऊपर मेरे चार पॉइंट्स हो गए हैं, ठीक है। तो कहने का मतलब यह है कि यहां पर जो हम वीडियो खोलते हैं, ये जो वीडियोस हैं ये किसी कंपनी के हैं। वो कंपनी ने इस पर्टिकुलर ऐप को, जिसका नाम प्राइम कैश है, पैसे दिए हैं कि आप हमारे वीडियोस, हमारी एडवर्टीजमेंट को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को दिखाइए। प्राइम कैश ने ये एडवर्टीजमेंट अपनी ऐप पर डाल दी है, आपने देख लिया, प्राइम कैश को कंपनी से एक रुपया मिला, पचास पैसे उसने आपको दे दिए, पचास पैसे उसने अपनी जेब में डाल लिए। आप समझ गए फ्रेंड्स? तो ये बिजनेस मॉडल है, ये एक परफेक्ट हंड्रेड परसेंट जेन्युइन पैसा कमाने का बिजनेस है। इसके अंदर कहीं कोई हेर फेर नहीं है। आप समझ रहे हैं? आपको पैसे इस चीज के मिलते हैं कि आपने ये वीडियो अपने मोबाइल फोन में खोल लिया, देखा या नहीं देखा इसका कोई मतलब नहीं है, आप देखना चाहे देख लीजिए। अब फ्रेंड्स मैं आपको तीसरा तरीका बताता हूं प्राइम कैश से पैसा कमाने का, वो है ऑफर वॉल। अब मैं यहां क्लिक करूंगा तो फ्रेंड्स ये जो मैंने ऑफर वॉल का सेक्शन खोला है, इसमें आपको दिख रहा है चैनल वन, इसमें एक ही चैनल है और इसमें भी सर्वेज ही होते हैं, ठीक है। अब मैं यहां आपको खोल के दिखा देता हूं। अब देखिए फ्रेंड्स, यहां ऊपर लिखा हुआ आया है complete your survey profile to gain access to more studies and get more rewards, यानी कि आपकी जो प्रोफाइल इस पर्टिकुलर ऐप के ऊपर है, अगर आप वो 100% पूरा कर लेते हैं, जिसमें वो आपसे छोटी-छोटी डिटेल्स आपके बारे में पूछेगा, तो आपको ज़्यादा से ज़्यादा सर्वेज मिलेंगे। ओके, अब देखिए नीचे आप देख सकते हैं यहाँ पर और सर्वेज हैं, आप देख सकते हैं इसके लिए 84 प्राइम कॉइन्स हैं। इसके बाद नीचे आप देखेंगे तो ये बहुत सारे सर्वेज यहाँ पर आपको दिखेंगे, ठीक है, और ये सर्वेज नए नए आते रहते हैं फ्रेंड्स। तो फ्रेंड्स जब आप इस पर्टिकुलर प्राइम कैश ऐप के ऊपर 100% फ्री ऑफ कॉस्ट ज्वाइन करेंगे या रजिस्टर करेंगे तो आप इन पर्टिकुलर सर्वेज को पूरा कीजिएगा और पैसा कमा लीजिएगा। आप इनको बहुत आसानी से कर पाएंगे। अब मैं बैक जाऊंगा। अब फ्रेंड्स मैं आपको मुद्दे की बात पर लेके आ जाता हूं, और वो ये है कि आप यहां से जो भी कमाई करेंगे वो किस तरह से अपने अकाउंट में लेकर जाएंगे, ठीक है। अब आप देख सकते हैं मेरे स्क्रीन में बॉटम में सबसे राइट हैंड एक्सट्रीम में एक बॉक्स है, मैं यहां क्लिक करूंगा। अब हम पेमेंट डिटेल्स पे जाएंगे। अब आप यहां पर देख सकते हैं फ्रेंड्स, आप पेटीएम से और अपने बैंक से, जी हाँ पेटीएम से और अपने इंडियन सेविंग बैंक अकाउंट दोनों में से किसी भी तरीके से यहां से कमा कर ले जा सकते हैं, ठीक है। पेटीएम का मतलब ये हो गया कि यहां अपना पेटीएम नंबर डाल दीजिए, राइट। और पेटीएम नंबर अगर आप यहाँ पर टाइप कर देंगे तो वो नंबर PRIME CASH APP के साथ अटैच हो जाएगा और आप जो भी कमाई करेंगे पेटीएम के जरिए आपके पास पहुंच जाएगी। I am sure आपका पेटीएम का अकाउंट ज़रूर बना हुआ होगा। नहीं बना हुआ है तो आप गूगल प्ले स्टोर में जाकर पेटीएम की app free of cost download करके घड़ी देखकर दो मिनट के अंदर अकाउंट बना सकते हैं, ठीक है, ये इतना ही आसान है, ओके। और अगर आप ये चाहते हैं कि पैसा आपके सेविंग बैंक अकाउंट में आ जाए, आपके या आपके किसी रिश्तेदार के, तो उसके लिए फिर हमें यहाँ बैंक डिटेल्स पर क्लिक कर देना है। अब आप देख सकते हैं फ्रेंड्स, यहाँ पर हमने अपनी बैंक डिटेल डाल देनी है। सबसे ऊपर बैंक का नाम डाल देना है, जहां पर आपका या आपके किसी रिश्तेदार का अकाउंट है जो आप यहां पर डाल रहे हैं। नीचे अकाउंट होल्डर नेम आपका या आपके रिश्तेदार का, जिसके नाम से भी वो सेविंग बैंक अकाउंट है, वो नाम यहां डाल देना है। नीचे बैंक अकाउंट नंबर डाल देना है, आईएफएससी कोड डाल देना है। ये आपकी चेक बुक में टॉप पर लिखा होता है, ठीक है, हर एक चेक के ऊपर लिखा होता है, राइट। उसके नीचे ब्रांच नेम, ये भी चेक बुक के ऊपर लिखा होता है ब्रांच नेम, राइट, वहां डालकर सबमिट कर देना है, ठीक है। तो ये bank detail PRIME CASH APP के रिकॉर्ड में सबमिट हो जाएगी। तो आप चाहें तो बैंक के जरिए भी यहां से कमाया हुआ पैसा ले जा सकते हैं।